तो सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मैं पीपल के वृक्ष के नीचे, देव वृक्ष के नीचे खड़ा हूँ, जो कि हमेशा ऑक्सीजन देता रहता है। इसके अंदर से लता निकलते हैं, इसकी पत्तियों के अंदर से। और मैं बताना चाहूँगा, आज जो विचार इस प्रकार हैं, आज मैं कहानी बताऊँगा कि क्रोध जो होता है, एंगर, वो कितना नुकसान पहुँचाता है। लेकिन क्रोध करने से हमारी इंद्रियाँ होती हैं, वह बहुत परेशान हो जाती हैं और क्रोध करने से हमारा स्वास्थ्य भी बिगड़ता है। ये इसके पीछे वैज्ञानिक कारण भी है। क्रोध करने से हमारे तंत्रिका तंत्र पर असर पड़ता है और हमें क्रोध करने से बचना चाहिए। क्रोध में उल्टा सीधा बोलते हैं। क्रोध की दवा क्या है, गुस्से की दवा क्या है, उसका इलाज क्या है, मैं कहानी के माध्यम से आपको बताऊँगा। यदि आप उसका अनुसरण करते हैं तो निश्चित रूप से आप गुस्से पर काबू कर पाएँगे। एक महिला थी, वह एक घर में रहती थी और उसे हर बात पर गुस्सा आता था, उसके घर में क्लेश रहता था, माहौल बिगड़ा रहता था और कलह थी। तो वह महिला अपने गुस्से पर काबू नहीं कर पाती थी। एक दिन उसके घर एक महात्मा, एक साधु जी या महाराज आए और उस महिला ने उस उस महात्मा से अपनी सारी बातें बताई। तो महात्मा जी ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हें दवा देता हूँ। उन्होंने अपने झोले से, थैले से एक शीशी निकाली। उस शीशी को देते हुए, महिला को देते हुए कहा कि तुम्हें जब भी क्रोध आए तो इसमें, इस दवा को अपनी जीभ पर दस दस बूंदें डाल लेना और दस मिनट तक चुप रहना, कुछ भी मत बोलना, मुख मत खोलना। महिला ने ऐसा किया, एक सप्ताह तक ऐसा ही किया और एक सप्ताह बाद जब बाद उसका क्रोध शांत हो गया और वह खुश रहने लगी। एक सप्ताह बाद महात्मा जी उसके घर पे आए और उन्होंने कहा, जब महिला मिली तो महिला ने उस महात्मा जी से कहा कि महात्मन, अब मेरा क्रोध शांत हो गया, बताइए कैसे आपने मुझे क्या दिया था? तो महात्मा बताया कि वो शीशी में केवल पानी भरा था। जो गुस्सा है उसको केवल शांत रह के काबू किया जा सकता है, मुख बंद कर के काबू किया जा सकता है। गुस्सा करने से माहौल बिगड़ता है, कभी-कभी चोट का सिर फूट जाता है, गुस्से में मारपीट हो जाती है। गुस्सा को केवल मौन रहकर शांत किया जा सकता है, मौन रहकर हटाया जा सकता है। तो चुप रहने में ही हमारी भलाई है। कभी भी किसी से बहस हो तो शांत रहें, लड़ाई झगड़ा न करें, आपस में द्वेष भावना ईर्ष्या न करें। मित्रों, <clears throat> योग ध्यान करने से, पूजा पाठ करने से मन शांत रहता है, मन शुद्ध रहता है और मन के अंदर, हृदय के अंदर पवित्रता आती है। तो आप इन बातों पर ध्यान दें और अपने गुस्से को काबू करें। मेरी कहानी कैसी लगी, अब इसे लाइक कमेंट करें और मुझे बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।